नए नए आयर्वेदिक देशी घरेलून उसके वजानकारी जानने के लिए हमारे चानल देशी इंदी टिप्स को अभी सब्सक्राइब करें और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बैल आइकन दबाई नमस्कार दोस्तों आपका मेरी यूटूब चैनल देशी इंदी टिप्स में स्वागत है दोस्तों आयर्वेदि में ऐसी बहुत सी ओसदिय वनस्पतिया है जिनके कई वेद होते हैं इन में से कोई परजाती बहुत दुरलब तो कोई सरल पाई जाती है कोई गुनों से भरपूर तो कोई कम गुनवान होती है कुछ ऐसी ही आज की अमारी ओसदी है जिसके बारे में हम बात करेंगे इस ओसदी का नाम है सतावर इसे सतावरी, सतमुली, सतमुली, सरनाई के नाम से भी जाना जाता है सतावर की अमारे देश में कई परजाती होती है जिसमें से मुख्य देशी सतावर है देशी सतावर से भी तकतवर एक और पर जाती है जिसे महा देशी सतावर कहती है वह देखने में कम मिलता है बाकि सतावर की एक और पर जाती जिसे नेपाली सतावर, लाल सतावर या ठंडी सतावर भी कहते हैं उसका इस्तमाल आयरवेद दवाईयों में बहुत बड़ी तदात में किया जा रहा है क्योंकि आज के आयरवेदिक डोक्टरों का कहिना है कि लाल सतावर जादा उत्तम है पर फिर भी हम हमेशा देशी सतावर का ही प्रियोग करते हैं और हमें पूरा फाइदा भी होता है दोस्तों देशी सतावरे काटेदार बेल होती है ठीक उसी परकार जिस परकार अन्य सतावरी होती है बस देशी सतावरी की बेल ज़्यादा फैलती वह उठती है इसके पत्ते अन्य सतावरी जैसे ही होती है जो बारिश के मोसम में बेल को भर देते हैं जैसे ही पत्ते पिल्ले उपकर जड़ते हैं बेल पर सफेद फोलो की मंजरिया लग जाती है इसकी जड़् लंबे लंबे कंद के रोप में निकलती है इसकी जड्ो के उपर से जब आप छिलका उतारेंगे तो अंदर सफेद रंग का गिला चिपचपा कंद मिलेगा इस कंद के अंदर एक पिले रंग की डोर निकलती है जो सक्त होती है जैसा कि आप वीडियो में देख सकती है सतावर ठंडे परकरती का होता है पर काफी देशी वेद इसे हलकी गरम वे ज़्यादा ठंडे बताते हैं सतावर को सरीर में बल बढ़ाने आखो को तेज में बनाने योन सक्ति बढ़ाने कामेच्छा बढ़ाने वजन कम करने मधूमे में सुजन गटाने में माईगरेन के दर्द में तवचा में निखार लाने के लिए तनाव दूर करने वे अनिंद्रा रोग में इस्तरियो की परदर की समस्या खतम करने में मुत्रकच की समस्या में बुखार ठीक करने में खासिव गले की समस्या में बलर प्रेशर नियंतरन में हडिया मजबूत करने में सतावर के कंद का परियोग किया जाता है। सतावर इको इस्तरियों के लिए अमरित बताया गया है। सतावर इस्तरियों के मासिक धरम को नियंतरित करती है। लिकोरिया का उपचार करती है। उनके परजनन अंगों को स्वस्त रखती है। योन विकारों में रहात दिलाती है। वे गरबस्ता के दुरान वे बाद में फ बाकि इसकी मातरा का आप अपने सरीर अनूसार या वेद के सला में ले सकते हैं दोस्तों सतावर एक ताकतवर उस्दी है जो असानी से नहीं पच्चती है इसलिए जहां तक हो इसका रात को ही इस्तमाल करे सोने से पहले और भोजन थोड़ा कम खाए आप इसे रात का भोजन करने के दो गंटे बाद ही खाए जिनको पहले ही किसी परकार के समस्या है और दवाया चल रही है वे अपने डॉक्टर की सला से सतावरी खाए बाकी जो भाई शरीर में तकत बढ़ाने के लिए इसे खानना चाते हैं वे इसकी एक चमच की मातरा का सेवन दूद के साथ मैनत करने के बाद खा सकते हैं बस याद रखे कि इसे खानने के बाद दो गंटे तक ना कुछ खाए ना कुछ पीए अन्य था आप पूरा फाइदा नहीं उठा पाएंगे सतावर का चूरन आपको ओनलाइन भी मिल जाएगा अगर आप इस्तमाल करना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है आप इसे खरीद सकते हैं दोस्तों देशी सतावर की जानकारी आपको कैसी लगी और सतावर के बारे में आपकी क्याराया कोमेंट करके जरूर बताए क्योंकि आपके कोमेंट से वीडियो देखने वाले को बहुत मदद मिलती हैं और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक वे शेयर करना ना भूले देने वाद दोस्तों मेरे वीडियो को पूरा देखने के लिए